हेलो दोस्तों, ये मैंने दो कलर की पुरानी साड़ी ली है। हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बहुत ही प्यारा सा कंफर्टेबल मजबूत पायदान बनाएंगे जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। सबसे पहले हमें क्या करना है, इस तरीके से साड़ी लेंगे, इसकी कटिंग करनी है हमें। यहाँ से हम लगभग छः इंच चौड़ी पट्टी को कट करेंगे। लंबाई हमें 10 से 12 मीटर लेनी है। इसको हम अलग करेंगे। जैसे हमारी साड़ी होती है पाँच मीटर की होती है तो उसके अंदर हम ऐसे ही पट्टी को जॉइंट कर लेंगे। इस तरीके से हमें पट्टी को तैयार करना है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में यहाँ पे हम एक सिलाई लगाएंगे। तो दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि हर एक स्टेप बाय स्टेप आप अच्छे से समझ पाओ कि किस तरीके से हमने एक पुरानी साड़ी को यूज़ कर कर बहुत ही प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइन है जो बनाया है। तो इस तरीके से हमने पूरी पट्टी को सील लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे। यहाँ से देखो इस तरीके से किसी वस जैसे हम कोई या तो हमारे पास में कोई पाइप का टुकड़ा है या फिर कोई इस तरीके की सीधी लकड़ी है या फिर सिलाई है, उसको हम इसके अंदर डाल डालेंगे और इस पट्टी को हम दूसरे सिरे पे निकालेंगे इस तरीके से, ताकि ये पट्टी हमारी सीधी हो जाएगी। ये देखो इस तरीके से मैंने निकाल ली है, ये पट्टी हमारी सीधी हो गई है। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने काफ़ी पट्टियों को ऐसे सिलाई कर कर और सीधा कर कर तैयार कर लिया है। ये देखो इस तरीके से सब पट्टियों को मैंने तैयार किया है। अब हम इससे बहुत ही प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइंस बनाएंगे। तो दोस्तों, हम डोरमैट्स को डिज़ाइंस बनाने के लिए एक हमें पाइप का टुकड़ा चाहिए। ये मैंने एक पाइप का टुकड़ा लिया है। अब हम देखो किस तरीके से इसको ये पट्टी लेंगे। सीधी पट्टी हमारी फोल्ड की हुई पट्टी नहीं है, इसको हम इसके अंदर डालेंगे सिलाई की सहायता से और दूसरे सिरे पे हम इसको निकाल लेंगे इस तरीके से। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पट्टी को निकाल लिया है, सिंगल पट्टी है। अब हम देखो एक साइड से इस पट्टी को फोल्ड करेंगे। यहाँ पे फोल्ड करके इस तरीके से इसको धागे से बांध देंगे। यहाँ से हमें इसको बांधना है। ये देखो इस तरीके से मैंने इसको बांध दिया है और दूसरे सिरे पे हमें इसको ऐसे ही रखना है पूरी लंबी पट्टी को। अब हमें क्या करना है, दूसरी पट्टी लेंगे जो हमने सिलाई कर कर फोल्ड किया था। इस पट्टी को यहाँ पे नोट्स लगाएंगे, एक नोट और दो, ऐसे हमें दो नोट्स लगानी है। अब हमें क्या करना है, देखो किस तरीके से डोरमैट्स का डिज़ाइंस बनाकर तैयार करते हैं। ऐसे पट्टी को फोल्ड करेंगे और इसके अंदर फंदे डालेंगे। जैसे फ्रेंड्स हम सिलाई से कोई भी बुनाई करते हैं तो उसके अंदर फर्स्ट राउंड में ऐसे हमें फंदे डालने होते हैं। सेम इसी तरीके से हमें इसके अंदर ऐसे पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और इसके अंदर इस तरीके से देखो ऐसे फोल्ड करो और इसके अंदर डालो, ऐसे हम इसके अंदर डालेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करें।
अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर नए हैं या फिर मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो बगल में बेल आइकन है उसे आप प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ आपको नए नए डिज़ाइन के डोरमैट्स के जो अपडेट है वो आपको मिलते रहे। तो दोस्तों इस तरीके से देखो हम फोल्ड करते जाएंगे और पाइप के अंदर और पीछे जो हमारी ये ब्लू वाली पट्टी है इसके अंदर हम इसको कवर करते जाएंगे। इस तरीके से हम इसको कवर करेंगे धीरे धीरे। देखो जो हमारी ब्लू वाली पट्टी है वो भी इसके अंदर कवर होती जाएगी और इसके अंदर एक एक फंदा हम कवर करते जाएंगे। तो दोस्तों अगर हम इसको हाथ से वॉश करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, इसको वॉशिंग मशीन में भी वॉश कर सकते हैं और इसको हम एक जगह से दूसरी जगह भी रख सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा बहुत ही प्यारा सा गुदगुदा सा और सॉफ्ट सा डोरमैट्स का डिज़ाइन है वो बनकर तैयार होगा। कुछ ही मिनटों में हम इसको बनाकर तैयार करते हैं। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने पूरी पट्टी को इस तरीके से निकाल लिया है। अब देखो लास्ट में जो पट्टी, इसको यहाँ से हम दोनों को सील देंगे। एक तो हमारी पट्टी जो फोल्ड की हुई, जो फोल्ड कर कर हम जो फंदे डाल रहे थे वो है, और एक जो हमने अंदर की ओर फोल्ड कर कर बाहर से हमने धागे से कवर किया था वो है। दोनों को इस तरीके से हम सिलाई कर कर इसको अटैच कर देंगे इस तरीके से। अब हमें अगर आपको प्लास्टिक के थैले पे इसको डिज़ाइन तैयार करना है तो वो ले सकते हो, अगर आपको कपड़े के ऊपर बनाना है तो आप कपड़ा ले सकते हो। इसको हम सर्कल के अंदर कट करेंगे इस तरीके से। देखो मैंने सर्कल के अंदर कट कर लिया। अब हमें क्या करना है, राउंड शेप में इसको रखेंगे। बीच के अंदर से हम शुरू करेंगे। थोड़ा सा ध्यान रखना है कि बीच के अंदर से हम जैसे सिलाई कर रहे हैं तो दोस्तों जो हमारी पट्टी है बीच के अंदर ली हुई, जो बीच के अंदर ब्लू वाली पट्टी है हमारी, उसके अंदर से हमें सुई को लेते हुए सिलाई से कवर करना है, ना कि हमें ऑरेंज वाली पट्टी को लेते हुए। नीचे हमें ऑरेंज, पहले हम देखो ऑरेंज वाली पट्टी है नीचे की साइड वो लेंगे, फिर ब्लू है वो लेंगे। ऊपर हमें ऑरेंज की पट्टी के अंदर ये सिलाई बिल्कुल भी कवर नहीं करनी है। नीचे हमें दोनों को कवर करते हुए सिलाई से कवर करेंगे ताकि जो नीचे से हमारी वो पट्टी है दिखेगी नहीं। और अगर हम ऊपर की पट्टी के ऊपर सिलाई लगाएंगे ऑरेंज वाली के, तो जो हमारा ये धागा है वो दिखेगा। तो इसको हम अंदर से लेते हुए यहाँ से हम सिलाई को कवर करेंगे, बिल्कुल भी हमारी सिलाई है वो नहीं दिखेगी। तो दोस्तों पूरा डोरमैट्स बनने के बाद में बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। आप सोचोगे भी नहीं कि किस तरीके से हमने एक पाइप के टुकड़े और पुरानी साड़ी की सहायता से इतना प्यारा सा डोरमैट्स का जो डिज़ाइंस है वो बनाकर तैयार कर लिया है। देखो इस तरीके से हम इसको पूरी को सिलाई से कवर करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने पूरे डोरमैट्स को सीलते सीलते इस तरीके से कंप्लीट कर लिया है। कितना ही शानदार लग रहा है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपकी राय कमेंट में ज़रूर लिखें। Bye friends.